नमस्कार दोस्तों, आपके अपने the MoraL education YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप रोक सकते हैं पर आपके लिए समय कभी नहीं रुकेगा, इसलिए समय के साथ निरंतर मेहनत करते रहें, आप जल्द ही सफल हो जाएँगे। एडीपीओ की जगह आने वाली हैं, इसके साथ सीजे में पूछा जाता है, इसके साथ साथ ही अन्य वह नौकरियाँ जिनमें संविधान पूछा जाता है उसके लिए यह अति महत्वपूर्ण साबित क्लास है। सबसे पहले तो हम देखेंगे संघ की कार्यपालिका और राज्य की कार्यपालिका। संघ की कार्यपालिका के बारे में इस तरफ, उस तरफ राज्य की कार्यपालिका के बारे में। इसमें 89 जोड़ेंगे तो जो संघ की कार्यपालिका है वही राज्य की कार्यपालिका में होता है। आगे देखेंगे, इसके साथ ही इसमें एक चीज और देखेंगे कि बहत्तर से लेके 108 जो अनुच्छेद हैं, अनुच्छेद बहत्तर से अनुच्छेद 108 तक संघ की कार्यपालिका के बारे में बताया गया है। इसी के साथ एक सौ इकसठ से एक सौ संतानवे अनुच्छेद में राज्य की कार्यपालिका के बारे में बताया गया है। इतना भी आपके लिए अति महत्वपूर्ण होगा क्योंकि जब कभी आता है तो हमें इतना पता तो चल जाता है कि बहत्तर से 108 संघ की कार्यपालिका के बारे में, इकसठ से एक सौ संतानवे राज्य की कार्यपालिका के बारे में। देखते हैं वीडियो। अनुच्छेद बहत्तर क्षमा आदि की ओर से कुछ मामलों में दंडादेश के निलंबन, परिहार या लघुकरण की राष्ट्रपति की शक्ति। अनुच्छेद बहत्तर में राष्ट्रपति जी को यह शक्ति प्राप्त है कि वह किसी की सजा को कम कर सकते हैं, माफ कर सकते हैं। इसी प्रकार इसमें प्लस एट्टी नाइन करेंगे, एक सौ इकसठ हो जाएगा। बहत्तर प्लस एट्टी नाइन आपका एक सौ इकसठ हो जाएगा। तो एक सौ इकसठ क्षमा आदि की ओर से कुछ मामलों में दंडादेश, निलंबन, परिहार या लघुकरण की राज्यपाल की शक्ति है। देखिए बहत्तर में राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्तियाँ हैं और एक सौ इकसठ में राज्यपाल को क्षमादान की शक्तियाँ हैं। इधर राष्ट्रपति को होगा, इधर आपके <clears throat> राज्य से संबंधित होंगे। इसी के साथ ही हम जल्दी जल्दी देख लेते हैं। अनुच्छेद तिहत्तर संघ की कार्यपालिका की शक्तियों का विस्तार है। अनुच्छेद एक सौ बासठ में राज्य की कार्यपालिका की शक्तियों का विस्तार है। यहाँ पर तिहत्तर में संघ की कार्यपालिका की शक्तियों का विस्तार, एक सौ बासठ में राज्य की कार्यपालिका की शक्तियों का विस्तार। अनुच्छेद चौहत्तर राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद होती है। अनुच्छेद चौहत्तर में ऐसा क्वेश्चन आएगा, राष्ट्रपति को सहायता और सलाहकार देने के लिए मंत्रिपरिषद होती है। अनुच्छेद तिहत्तर, चौहत्तर, पिचहत्तर, छिहत्तर, तो आपको लगाना चौहत्तर, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। इसी प्रकार प्लस एट वन करेंगे तो अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में राज्यपाल को सहायता और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद होती है। यदि एक याद कर लिया, प्लस एट नाइन लगा के दूसरा याद हो जाएगा अपने आप। अनुच्छेद पिचहत्तर मंत्रियों के बारे में अन्य उपबंध दिए हैं, इसी में प्लस एट नाइन जोड़ देंगे तो अनुच्छेद एक सौ चौंसठ में मंत्रियों के बारे में अन्य उपबंध दिए गए हैं। कौन से दिए गए हैं? अन्य उपबंध दिए गए हैं। ऐसे ही <clears throat> अनुच्छेद छिहत्तर भारत का महान्यायवादी के बारे में बताया गया है। <clears throat> अनुच्छेद एक सौ पैंसठ राज्य का महान्यायवादी के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद सतहत्तर भारत सरकार के कार्य का संचालन कैसे होता है, अनुच्छेद सतहत्तर में आठ, ठीक है ना। और अनुच्छेद एक सौ छियासठ में राज्य की सरकार के कार्यों का संचालन कैसे होगा, एक सौ छियासठ में है। अनुच्छेद अठहत्तर, अठहत्तर राष्ट्रपति को जानकारी देने आदि के संबंध में प्रधानमंत्री का कर्तव्य होता है। इसी प्रकार प्लस एट नाइन लगाएँगे। अनुच्छेद एक सौ सड़सठ राज्यपाल को जानकारी देने आदि के संबंध में मुख्यमंत्री के कर्तव्य होते। आगे देखते हैं, संसद है इधर, इधर राज्य की विधानमंडल है। अनुच्छेद उन्यासी संसद का गठन, संसद का गठन किस अनुच्छेद में बताया गया है? उन्यासी में। इसी प्रकार प्लस एट नाइन लगाएँगे। अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में राज्य के विधानमंडलों का गठन के बारे में बताया। अनुच्छेद अस्सी राज्यसभा का, राज्यसभा की संरचना। अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर राज्यों में विधान परिषद का उच्च सदन या सर्जन के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद इक्यासी लोकसभा की संरचना। अनुच्छेद 170 में विधानसभाओं की संरचना। इस वीडियो को आपको कम से कम तीन से पांच बार सुनना है। तीन से पांच बार यदि आप कोई भी काम कर रहे हैं इसको सुन लेंगे तो आपको बहुत सारी आर्टिकल अनुच्छेद हैं आपको अपने आप याद हो जाएंगे। अनुच्छेद अनुच्छेद तिरासी संसद के सदनों की अवधि के बारे में बताया गया है और प्लस एट नाइन। अनुच्छेद एक सौ बहत्तर राज्यों के विधान मंडलों की अवधि के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद चौरासी संसद की सदस्यता की अर्हताएं हैं। अनुच्छेद एक सौ तिहत्तर राज्य के विधानमंडल की सदस्यता के लिए अर्हता दी गई है। अनुच्छेद पिचासी संसद के सत्र, सत्रवासान और विघटन के बारे में कहाँ बताया है? अनुच्छेद पिचासी में। अनुच्छेद पिचासी में क्या क्या बताया गया है? संसद के सत्र के लिए सत्रवासन और विघटन। इसी प्रकार प्लस एट नाइन अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर राज्य, जो एक सौ चौहत्तर अनुच्छेद है उसमें राज्य के विधानमंडल के सत्र, सत्र वासन और विघटन के बारे में बताया गया है। मैं आपको बताया इधर केंद्र चल रहा है, संघ चल रहा है और इधर राज्य चल रहा है। बस आपको प्लस एट नाइन जोड़ना है। अनुच्छेद छियासी सदनों में अभिभाषण का और उनको संदेश भेजने का राष्ट्रपति का अधिकार। अनुच्छेद एक सौ पचहत्तर सदन में संसदों सदनों में सदन में सदनों में अभिभाषण और उनको संदेश भेजने का राज्यपाल का अधिकार दिया गया है। अनुच्छेद सत्तासी राष्ट्रपति का विशेष अभिभाषण के बारे में है, प्लस एट नाइन के बाद अनुच्छेद एक सौ छिहत्तर राज्यपाल का विशेष अभिभाषण दिया गया है। देखिए आप इस वीडियो को हमने आपको बताया तीन से पांच बार सुनेंगे तो आपको ये याद होते जाएंगे अनुच्छेद किस अनुच्छेद में क्या दिया गया है। अनुच्छेद डबल एट में दिया है अठासी सदनों के बारे में मंत्रियों और महामंत्रियों के अधिकार, प्लस एट नाइन। अनुच्छेद एक सौ सतहत्तर सदनों के बारे में मंत्रियों और महान्यायवादी का अधिकार राज्य में। नेक्स्ट है सदन के अधिकारी राज्य के विधानमंडल के अधिकारियों के बारे में। अनुच्छेद 89 नवासी, राज्यपाल का राज्य, जो राज्य सभा है, राज्यसभा का सभापति और उपसभापति के बारे में कहाँ दिया गया है? 89 में। अब इसमें 89 और ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा अनुच्छेद 178, विधानसभा का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद 90, उपसभापति का पद रिक्त होना और पद से हटाया जाना। अनुच्छेद एक सौ नवासी, अध्यक्ष उपाध्यक्ष का पद रिक्त होना, पद त्याग और पद से हटाया जाना राज्य के संबंध में। अनुच्छेद इक्यानवे, सभापति के पद के कर्तव्य का पालन करने या सभापति के रूप में कार्य करने की उपसभापति या अन्य व्यक्तियों की शक्तियों के बारे में बताया है। नाइन्टी वन इक्यानवे में अनुच्छेद एट नाइन ऐड करेंगे तो 180 हो जाएगा। अध्यक्ष के पद के कर्तव्यों का पालन करने या अध्यक्ष के रूप में कार्य करने में की उपाध्यक्ष या अन्य व्यक्तियों की शक्तियाँ हैं विधानमंडल के बारे में। अनुच्छेद बानवे, यह सभापति उपसभापति को पद से हटाने या कोई संकल्प विचाराधीन है तब उनका पीठासीन न होना। प्लस एट नाइन अनुच्छेद एक सौ इक्यासी, जब अध्यक्ष या उपाध्यक्ष को पद से हटाने का कोई संकल्प विचाराधीन है तब उनका पीठासीन न होना। अनुच्छेद तिरानवे, लोकसभा का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के बारे में दिया है। अनुच्छेद एक सौ बयासी प्लस एट नाइन करेंगे। विधान परिषद का सभापति और उपसभापति के बारे में दिया है। अनुच्छेद चौरानवे, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की पद रिक्त होना एवं पद त्याग करना, पद से हटाया जाना। प्लस एट नाइन अनुच्छेद एक सौ तिरासी, सभापति उपसभापति का पद से रिक्त होना, पद त्याग करना, पद से हटाया जाना। ये हमने आपको बताया, आप एक तीन से पाँच बार पढ़ेंगे तो ये आपको अनुच्छेद याद होने लगेंगे, क्योंकि जब तक ही हमें कोई चीज़ कठिन लगती है जब तक हम उसके बारे में जानकारी नहीं होती, जब उसके बारे में जानकारी हो जाती है तो नॉर्मल हो जाती है। जैसे मान लीजिए मोबाइल है, मोबाइल में कितनी प्रोसेस होती है, टच स्क्रीन देना है, नेटवर्क लगाना है, यहाँ से सैटेलाइट के लिए नेटवर्क भेजना, सैटेलाइट से एक केंद्र होता है वहाँ के लिए, फिर उस वहाँ से आपके मोबाइल के लिए नेटवर्क भेजना, तो ये पूरी प्रोसेस हो जाती है सेकंडों में, आपको पता नहीं चलता। लेकिन मोबाइल नहीं है, उसके बारे में जब पता नहीं था तो अपने बहुत हार्ड लगता था। इसीलिए किसी भी चीज़ को यदि आपको वह टफ लगती है, आसान बनाना है तो उसे बार बार अध्ययन कीजिए तो वह आसान हो जाएगी। अनुच्छेद पंचानवे, अध्यक्ष के पद के कर्तव्यों का पालन करने या अध्यक्ष के रूप में कार्य करने की उपाध्यक्ष या अन्य व्यक्तियों की शक्ति। प्लस एट नाइन अनुच्छेद एक सौ चौरासी में सभापति के पद के कर्तव्यों का पालन करने या सभापति के रूप में कार्य करने की उपसभापति या अन्य व्यक्तियों की शक्ति। अनुच्छेद छियानवे, जब अध्यक्ष या उपाध्यक्ष को पद से हटाने का कोई संकल्प विचाराधीन है तब उनका पीठासीन न होना। प्लस एट नाइन अनुच्छेद एक सौ पिचासी, जब सभापति या उपसभापति को पद से हटाने या कोई संकल्प विचाराधीन है तब उनका पीठासीन न होना। यह संघ के संबंध में चल रहे हैं, यह राज्य के संबंध में अनुच्छेद चल रहे हैं।
अनुच्छेद संतानवे, सभापति और उपसभापति तथा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के वेतन और भत्ते। तो सभापति, उपसभापति, अध्यक्ष, उपाध्यक्ष के वेतन भत्ते का वर्णन कहाँ दिया गया है? 97 संतानवे में। इसी के साथ प्लस एट नाइन करेंगे तो अनुच्छेद एक सौ छियासी प्राप्त होगा। इसमें अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सभापति और उपसभापति के वेतन भत्ते हैं राज्य के संबंध में। अनुच्छेद 98 अंठानवे, संसद का सचिवालय प्लस एट नाइन करेंगे। अनुच्छेद एक सौ सतासी, राज्य के विधानमंडल का सचिवालय। संघ कार्य संचालन कार्य संचालन यह संघ के संबंध में होगा। संघ यानी आपका देश, केंद्र, जो भी आप समझें, और यह राज्य के संबंध में। अनुच्छेद निन्यानवे, सदस्यों द्वारा शपथ, कार्य संचालन व प्रतिज्ञापन प्लस एट नाइन। अनुच्छेद एक सौ अठासी, सदस्यों द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान। अनुच्छेद सौ हंड्रेड में क्या दिया गया है? सदनों में मतदान रिक्तियों के होते हुए भी संसद की कार्य करने की शक्ति और गणपूर्ति के बारे में कहाँ दिया गया है? हंड्रेड सौ अनुच्छेद में दिया गया है। इसमें हम 98 प्लस करेंगे तो अनुच्छेद 189 हो जाएगा, एक सौ नवासी। सदनों में मतदान, जो सदन है, राज्य के सदन है, सदनों में मतदान रिक्तियों के होते हुए भी सदनों की कार्य करने की शक्ति और गणपूर्ति के बारे में बताया गया है। ये अनुच्छेद भी आपको धीरे धीरे याद हो जाएँगे। तीन से पांच बार क्लास पढ़ेंगे तो। सदनों की निर्भरताएं, सदनों की निर्भरताएं यह संघ के क्षेत्र में है, बार बार हम याद करा रहे हैं, कोई बीच में से वीडियो देखते हैं तो यह राज्य के क्षेत्र में है। अनुच्छेद 101 स्थानों का रिक्त, सदनों का <clears throat> निर्भरताएं होना, प्लस एटी नाइन करेंगे तो अनुच्छेद 190 स्थानों का रिक्त होना राज्य के संबंध में। अनुच्छेद 102 सदस्यों के लिए निर्भरताएं, अनुच्छेद एक सौ इक्यावन सदस्यों के लिए निर्भरताएं किसके बारे में? राज्य के संबंध में। अनुच्छेद 103 सदनों की निर्भरताओं से संबंधित प्रश्नों की विनिश्चय। अनुच्छेद एक सौ बानवे सदनों की निर्भरताओं से संबंधित प्रश्नों की विनिश्चय। अनुच्छेद 104 अनुच्छेद निन्यानवे के अधीन शपथ लेने या प्रतिज्ञान करने से पहले अर्हताएं न होते हुए निर्भरताएं किए जाने पर बैठने और मत देने के लिए शक्ति। प्लस एट नाइन करेंगे। एक सौ तिरानवे अनुच्छेद में क्या है? अनुच्छेद एक सौ अठासी के अधीन शपथ लेने या प्रतिज्ञा करने से पहले या अर्हता न होते हुए या निर्भरताएं किए जाने पर बैठने और मत देने के लिए शक्ति राज्य के विधानमंडल और उनके सदस्यों की शक्ति, विशेष अधिकार और उन्मुक्तियों के बारे में कहाँ दिया गया है? अनुच्छेद एक सौ तिरानवे में दिया गया है। यह सब राज्य के संबंध में है। आगे देखते हैं, संसद की तथा उनके सदस्य और समितियों की शक्तियां, विशेष अधिकार और उन्मुक्तियों के बारे में आज देखेंगे। इसके साथ ही राज्य के विधानमंडल तथा उनके सदनों और समितियों की शक्तियाँ, विशेष अधिकार और उन मुक्तियों के बारे में। यह संसद की है, यह विधानमंडल की है। अनुच्छेद 105 संसद के सदनों की तथा उनके सदस्यों और समितियों की शक्तियाँ, विशेष अधिकार आदि किसमें दिए गए हैं? 105 में। 105 में क्या है? संसद के सदन तथा सदस्यों की शक्तियाँ और विशेष अधिकार अनुच्छेद 105 में। प्लस एट नाइन करेंगे, अनुच्छेद एक सौ चौरानवे विधानमंडलों के सदनों की तथा उनके सदस्यों और समितियों की शक्तियाँ, विशेष अधिकार आदि एक सौ चौरानवे अनुच्छेद में। अनुच्छेद 106 सदस्यों के वेतन भत्तों के बारे में कहाँ दिया है? अनुच्छेद 106 में। कोई पूछता है कि सदस्यों के वेतन भत्ते कहाँ वर्णित हैं? अनुच्छेद 106 में, केंद्र के संबंध में, संघ के संबंध में। राज्य के संबंध में प्लस एट नाइन करेंगे, अनुच्छेद एक सौ पंचानवे सदनों के वेतन भत्ते कहाँ दिए गए? एक सौ पंचानवे में, सदनों के एक सौ पंचानवे में, केंद्र के एक सौ छह में, क्योंकि इसमें प्लस नाइन एट अपन जोड़ रहे हैं। यह ट्रैक देख रहे हैं। अनुच्छेद 107 विधेयकों के पूर्व स्थापना और पारित किए जाने के संबंध में उप, उपबंध प्लस एट नाइन करेंगे तो अनुच्छेद एक सौ छियानवे विधायकों के पूर्व स्थापना और पारित किए जाने के संबंध में उपधारणाएं। अनुच्छेद 108 देखते हैं। कुछ दशाओं में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, दोनों सदनों की संयुक्त बैठक किस अनुच्छेद के तहत होती है? 108 के तहत, संघ में या संसद में। कहां पर? संसद में। इसी के साथ प्लस एट नाइन करेंगे, अनुच्छेद एक सौ संतानवे धन विधेयकों से भिन्न विधेयकों के बारे में विधान परिषद की शक्तियां और निर्भरता है। तो ये रहे आपके, जिसमें बहत्तर से लेके 108 तक सबसे पहला क्वेश्चन ये संघ के बारे में दिए गए हैं और संघ की कार्यपालिका के बारे में दिए गए हैं। इसके साथ एक सौ इकसठ से एक सौ संतानवे इसमें राज्य के बारे में दिया है और राज्य की कार्यपालिका के बारे में दिया गया है। यदि हम इन वाली लाइन को याद कर लेंगे तो प्लस एट नाइन जोड़ के हम राज्य में आ जाते हैं। जैसे मान लीजिए बहत्तर है, हमने याद कर लिया, क्षमादान है, प्लस एट नाइन कर देंगे तो राज्य में राज्यपाल को क्षमादान है। ऐसी ही वीडियो प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें। अभी से पढ़ते रहें, आप सफल अवश्य होंगे।